हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. तो दोस्तों, मार्केट में आपको बहुत तरह का जो है कैमरा मिलता है, लेकिन आपको Hidden Camera कहीं भी नहीं मिलता। अगर मिलता भी है बहुत ही कॉस्टली आता है। तो मैं आज आपको Hidden Camera बना के दिखाऊंगा। उसके लिए आपका जो खर्चा है लगभग जो है 800 से 900 के अंदर हो जा सकता है। और चाहे तो आप अच्छा क्वालिटी का अगर कैमरा होगा तो 1200 के अंदर आपका ये Hidden Camera बन के रेडी हो जाएगा। और बैकअप के हिसाब से आपको बैटरी चूज़ करना पड़ेगा कि आप किस तरह का बैटरी यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों एक मेरे पास कैमरा है। ये जो कैमरा है दोस्तों, ये आपको जो है ऑनलाइन में लगभग 700 से 800 रुपये में मिल, मिलेगा। और इसका जो नाम है ये एफ पी वी कैमरा है, मतलब ठीक है, ये जो है एफ पी वी कैमरा है, या आप इसे ए वी कैमरा भी कह सकते हैं, जिसके साथ आप कोई भी मॉनिटर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको लेना होगा बैटरी। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मैंने जो है दो तरह का बैटरी यहाँ पे रखा है। तो एक है छोटा साइज़ का, तो ये जो इसका जो एम एच है तो इसे आपको दिखा देते हैं, ये आपका 420 एम एच का बैटरी है और ये जो है ये 60 एम एच का बैटरी है। तो दोस्तों आप ये दोनों बैटरी ही भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको जो है इसका बैकअप बहुत ही अच्छा चाहिए तो आप इसमें लिथियम आयन बैटरी भी यूज़ कर सकते हैं। इसे यूज़ करने पे दोस्तों आपका जो बैकअप है ये लगभग 24 घंटा तक मिल सकता है, क्योंकि ये 2400 एम एच का बैटरी है, ठीक है। और ये छोटा जो देख सकते हैं बैटरी है ये 420 एम एच का है और ये के पी का है, देख सकते हैं ये के पी का बैटरी है। तो इसका जो बैकअप होगा वो 3 से 4 घंटा तक ये आपको बैकअप दे सकता है, ठीक है, 3 घंटा लगभग मान के चलिए। उसके बाद आते हैं दोस्तों रिसीवर, ठीक है। मतलब आपका जो ये कैमरा है ये अगर आप कहीं भी लगाओगे तो उसका जो वीडियो है उसे आप रिसीव करना होगा, आपके फ़ोन में हो, आपके लैपटॉप में हो या आपके कंप्यूटर में हो, तो उसके लिए रिसीवर चाहिए। तो दोस्तों मार्केट में अगर, अगर ये तो दोस्तों मार तो दोस्तों मार्केट में इस तरह का रिसीवर आपको मिल जाता है। अभी नया मॉडल का आया है तो देख सकते हैं ये जो रिसीवर है ये लगभग आपको 30 से जो है 25 मीटर के अंदर जो है वीडियो को रिसीव करके देगा, वो भी ब्लूटूथ के साथ, ठीक है। ये वाईफाई वाला नहीं है, ये ब्लूटूथ वाला है। ये मार्केट में आपको 400 से जो है 500 रुपये में मिल जाता है और ऑनलाइन में इससे ज़्यादा मिलेगा। तो देख सकते हैं इस तरह का मॉड्यूल इसमें आता है। तो ये रहा इसका रिसीवर। तो देख सकते हैं इसमें आप जो है इस साइड में कैमरा लगा सकते हैं, जहाँ पे आपका 3 पिन मिलेगा, क्योंकि एफ पी वी कैमरा में 3 पिन ही होता है। यहाँ पे रेड जो वायर होता है ये आपका पावर के लिए होता है और ये वाला जो पॉइंट होता है ये वीडियो आउटपुट के लिए होता है, ठीक है। क्योंकि मैंने इसमें 2 मेगापिक्सल का कैमरा यूज़ किया है, आप चाहे तो इसमें 3, 4 या 6 या एच डी जो कैमरा होता है उसे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको बता दें इसमें 3.7 वोल्ट का कैमरा ही होना चाहिए। ये जो कैमरा है दोस्तों ये 3.7 वोल्ट का कैमरा है और हमारा बैटरी भी 3.7 वोल्ट का है और ये जो सर्किट है ये सर्किट 3.7 वोल्ट में ही रन होता है, ठीक है। इससे ज़्यादा वोल्टेज होगा तो आपका ये सर्किट ख़राब हो सकता है, ठीक है, क्योंकि इसमें कोई प्रोटेक्शन नहीं लगा हुआ होता। तो वीडियो को ट्रांसमिट करेगा आपके फ़ोन में, लैपटॉप में, ठीक है। तो इसका कनेक्शन आज आपको बता देते हैं। तो दोस्तों जो हमारे चैनल में नया है वो जल्दी से सब्सक्राइब कर दे ताकि इसी तरह का और वीडियो आपको मिल सके। और दोस्तों इसमें देख सकते हैं ये वाला सर्किट जो है ये आपको बड़ा साइज़ में भी मिल सकता है और जो है वाईफाई में भी मिल सकता है, लेकिन उसका कॉस्ट थोड़ा ज़्यादा होता है। ये जो देख सकते हैं सर्किट है, आपको अच्छे से दिखा देते हैं। ये छोटा सा जो सर्किट है इसमें ऑडियो का भी ऑप्शन है, आप देख सकते हैं इसमें ऑडियो का भी ऑप्शन है। अगर आपका ऑप्शन ऑडियो का ऑप्शन आप ना लेना चाहते हो, मतलब आपका जो ऑडियो का ऑप्शन है वो अगर ना लेना चाहते हो उसका भी सर्किट आपको मिलता है, लेकिन वो जो है पचास से साठ रुपये कम होता है। लेकिन दोस्तों मैं कहूँगा ऑडियो का ऑप्शन जो है आप ले लीजिए, क्योंकि अगर आप इसमें कैमरा ना भी लगाओगे तो ऑडियो जो है आप रिसीव कर पाओगे। आप कहीं भी इसे रख के आओ और ब्लूटूथ से इसे कनेक्ट कर लो तो वहाँ का ऑडियो जो है आपको मिल जाता है, ठीक है। और अगर आप इसमें कैमरा लगाओगे तो ऑडियो और वीडियो दोनों ही आपको मिल जाता है। यहाँ पे बी प्लस और बी माइनस लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे बी प्लस और बी माइनस लिखा हुआ है, तो इन दोनों में आपको जो है बैटरी लगाना है और कुछ नहीं करना है यहाँ पे। और यहाँ पे देख सकते हैं दो वायर जो दिया हुआ है, ये है आपका जो है ऑन ऑफ स्विच। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे तीन वायर जो है लगा हुआ है। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक रेड है, उसके बाद जो है वो ऑरेंज है और ये येलो है, ठीक है। ये जो येलो वाला है इसके साथ आपका जो ये कैमरा का देख सकते हैं वीडियो जो है, वीडियो फुटेज आपका जो ट्रांसमिट करेगा, येलो के साथ ये येलो आएगा। और ये यहाँ पर देखिए यहाँ पर रेड जो है, रेड के साथ आपका यहाँ पर पॉजिटिव रेड मतलब डीसी रेड आएगा। और यहाँ पे जो है ये वाला बीच वाला जो है ये ग्राउंड है। इसका आप जो है एक्स्ट्रा जैक जो है मेल जैक वो ले सकते हैं, लेकिन आप अगर इसमें ये वाला वायर अंदर लगा दोगे फिर भी काम करेगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे इसका वायर जो है कनेक्ट करते हैं और इसके साथ बैटरी भी कनेक्ट करते हैं और दिखाते हैं कैमरा में इसके वीडियो किस तरह से दिखता है दो मेगापिक्सल में। देख सकते हैं मैंने इसमें जो है इसका पिन कनेक्ट के लिए तो यहाँ पे मैंने जो है एलईडी का जो लेक होता है थोड़ा सा काट के इसमें लगाया है तीनों पिन, ताकि इसके अंदर आसानी से चला जाए। तो यहाँ पे आपको देख के लगाना होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे इस साइड में जो है ये येलो वाला वायर है, मतलब हमारा जो वीडियो वाला वायर है वो इसमें आ जाता है। तो यहाँ पे आपको ये वाला वायर अच्छे से लगा देना है। तो देखिए एक वाला जो वायर है मैंने कनेक्ट कर दिया है। दूसरा जो बीच का पॉइंट है, मतलब ये ऑरेंज वाला, ये जो है ये हमारा ग्राउंड है। तो ग्राउंड में भी आपको एक पिन लगाना होगा। और साइड में जो है ये हमारा पॉजिटिव पिन है, मतलब हमारा डीसी पिन, जिससे हमारा कैमरा को जो है पावर मिलता है। तो इसमें भी आपको एक वायर जो है कनेक्ट करना होगा। तो इस तरह से आपको तीनों वायर जो है इसमें कनेक्ट करना होगा। तो देखिए हमारा कैमरा का जो कनेक्शन था वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे जो है बैटरी का कनेक्शन चालू करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मैंने बैटरी का पॉजिटिव और नेगेटिव आपको बता दिया था। तो देखिए यहाँ पे बैटरी बी माइनस और बी प्लस लिखा हुआ है।
तो आप इसमें जो है छोटा बैटरी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसका जो बैकअप है वो लगभग आधा घंटा या तो एक घंटा लगभग हो सकता है। लेकिन मैं कहूँगा कि इस तरह का बैटरी आप यूज़ करें, क्योंकि ये देख सकते हैं ये 200 ये जो है ये 420 एमएच का है और ये केपी का बैटरी है 3.7 वोल्ट का है। तो बैटरी का जो दोनों वायर है इसे आपको खोल लेना होगा। उसके बाद जो बी प्लस लिखा हुआ है उसमें आपको जो है रेड वायर जोड़ना है और बी माइनस जो लिखा हुआ है इसमें आपको पॉजिटिव जोड़ना है। फिर आपका जो ये कैमरा है ये चालू हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पहले बैटरी को जो है अच्छे से जोड़ देना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक वायर जो है जोड़ दिया, दूसरा जो है हमारा ब्लैक वायर है, तो ब्लैक वायर को भी आपको जोड़ना होगा। तो दोस्तों इस तरह का जो वीडियो मैं बनाता हूँ लेकिन आप लोग जो है लाइक नहीं करते, तो अगर इसमें आप लाइक कर दोगे तो इसी तरह का और वीडियो आपको मिल जाएगा। और अगर चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे तो आपको इस तरह का और जो वीडियो होता है उसका नोटिफिकेशन भी मिल जाता है। तो देखिए दोस्तों हमारा जो बैटरी का सेटअप है और कैमरा का जो सेटअप है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो ये देखिए हमारा ये कैमरा है और ये बैटरी है। तो इसमें हम ये वाला अगर वायर टच करेंगे तो हमारा कैमरा जो है ये ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो इसे ऑन हो जाना चाहिए, तो थोड़ा आपको टच करके रखना होगा। तो देखिए हमारा जो एलईडी है वो ब्लिंक करने लगा है। दोस्तों इसमें चार्जिंग पोर्ट लगा हुआ है, देख सकते हैं इसमें एक चार्जिंग का पोर्ट लगा हुआ है। तो इसमें से आप अगर चार्जर लगाओगे मोबाइल का तो आपका बैटरी भी चार्ज भी होगा और कैमरा भी चलेगा। मतलब मान लीजिए आप इसको जो है वेब कैम की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो है कनेक्टर दिया हुआ है जो वीडियो को डायरेक्ट जो है फ़ोन, लैपटॉप या किसी भी चीज़ में आप देख सकते हो और आपका बैटरी भी चार्ज हो जाता हो जाता है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका जो है एक यूएसबी जो है टाइप बी पोर्ट दिया हुआ है, तो इसमें से आप जो है डायरेक्ट इसका वीडियो जो है देख सकते हो किसी भी लैपटॉप में, मोबाइल में। कि हमारा जो ये एलईडी है ये जलने लगा है, मतलब हमारा ये सिस्टम जो है चालू हो चुका है। अब आपको एक फ़ोन लेना है और डिवाइस को जो है सर्च करना है और इसके लिए आपको एक ऐप चाहिए, वो है बीटी कैम, ठीक है, मतलब ब्लूटूथ कैम, वो वाला ऐप आपको इंस्टॉल करना है। तो देखिए दोस्तों हर जितना भी कैमरा होता है उसमें एक रेड लाइट जो है ब्लिंक होता है, इसे आपको हाइड कर देना होगा ताकि किसी को ना दिखे। फिर भी मैं कहूँगा इस तरह का जो चीज़ है वो अपने स्वार्थ के लिए इस्तेमाल मत कीजिए, क्योंकि ये जो है ये एडुकेशनल पर्पस मैं दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों ये जो ब्लूटूथ कैमरा है इसे फ़ोन के साथ जो है कनेक्ट करना है, उसके लिए आपको जो है एक जो ऐप इसमें इंस्टॉल करना होगा वो है ब्लूटूथ वीडियो स्ट्रीमर, ठीक है। यहाँ पे ब्लूटूथ कैमरा जो है कोई भी लिख के आप सर्च कीजिएगा तो यहाँ पे ब्लूटूथ जो है वीडियो स्ट्रीमर या कैमरा स्ट्रीमर आपको मिल जाता है। तो देखिए यहाँ पे है ब्लूटूथ वीडियो स्ट्रीमर, तो अच्छे से आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे ब्लूटूथ वीडियो स्ट्रीमर का जो है Cctv का एक ऐप आपको मिलता है जो इंस्टॉल किया हुआ है। देखिए आपको दिखा देते हैं, तो देखिए यहाँ पे आपको इंस्टॉल किया हुआ मिलेगा, ठीक है। तो इसको मैंने इंस्टॉल कर दिया है।
अब आपको नॉर्मल सा जो है इसका कैमरा का जो है ऑन करना है। तो यहाँ पे आपको कुछ देर इसे जो है शॉर्ट करके मतलब टच करके रखना होगा, तो आपका ये कैमरा जो है ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कुछ देर इसे टच करके रखूँगा, तो यहाँ पे देखिए हमारा कैमरा जो है वो ऑन हो चुका है। तो यहाँ पे एलईडी जो है जल रहा है। तो अब आपको यहाँ पे ब्लूटूथ सेक्शन में जाना होगा और यहाँ पे ब्लूटूथ को फाइंड करना होगा, ठीक है। इसका पीछे एक नंबर है दोस्तों, देखिए यहाँ पे एक छोटा सा नंबर है वन सिक्स फाइव का, ठीक है। तो ये वन सिक्स फाइव का ही ब्लूटूथ आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। ये वन सिक्स फाइव का ब्लूटूथ ही आपको यहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे ब्लूटूथ ऑन करने से आपको जो है ब्लूटूथ वन सिक्स फाइव का देखिए यहाँ पे बीटी ट्रांसमीटर वन सिक्स फाइव का एक देखिए यहाँ पे बीटी ट्रांसमीटर वन सिक्स फाइव का जो है एक आपको रिसीवर मिलेगा। तो इसे आपको क्लिक करके इसके साथ पेयर करना होगा। मैंने इसमें पहले से कनेक्ट किया हुआ था। एलईडी जो है ब्लिंकिंग होना बंद हो गया है, ठीक है। तो अब आपको जो है बैक करना है। बैक करने के बाद आपको इस स्ट्रीमर में जाना है। स्ट्रीमर में जाने के बाद दोस्तों आपको इसको पोर्ट्रेट मोड पे करना है, क्योंकि पोर्ट्रेट मोड के बिना ये काम नहीं करता। तो देखिए यहाँ पे ये ओपन हो लिखा हुआ है, तो इसको आपको जो है ओपन करना है। तो यहाँ पे ओपन करने से आपको डिवाइस का जो है वीडियो स्ट्रीम होना शुरू होगा। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं रिसीव का ऑप्शन है, रिसीव्ड। तो यहाँ पे रिसीव करके यहाँ पे आपको फिर से एक बार सर्च क्लिक करना होगा, तो फिर आपका वीडियो जो है चालू हो जाएगा। और येस मारने से ये वीडियो चालू हो जाता है। तो यहाँ पे हम येस मारते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारा वीडियो जो है वो चालू हो चुका है। और यहाँ पे कैमरे का जो मूवमेंट है वो थोड़ा स्लो हो सकता है, क्योंकि ट्रांसमीटर जो है थोड़ा स्लो काम कर रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो है अच्छे से ये काम कर रहा है। तो।